नमस्कार दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे Fix Deposit par high intrest rate देने वाले बैंक कौन-कौन से हैं। यानी कि अगर आप कोई FD करवाना चाहते हो तो आपको FD पर ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज देने वाला बैंक कौन सा है। कुछ ऐसे बैंक भी है जिनमें आपको FD पर 9% से भी ज़्यादा ब्याज दर का लाभ मिलता है। यानी कि मान लेते हैं कि आप 1 लाख रुपए की FD करवाते हो और आपको ब्याज दर 9% मिल रही है। अगर आप एक साल के लिए FD करवाते हो तो एक साल के बाद आपको कुल 1,09,000 रुपये मिलेंगे, यानी कि आपको 9,000 रुपये का ब्याज मिलेगा। तो आप जब भी FD करवाते हो तो FD करवाने से पहले आपको ऐसे बैंक के बारे में पता होना चाहिए जहां पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज मिल सके। अगर आपको ऐसे बैंकों के बारे में जानकारी होगी तो आप अपनी FD पर ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज का लाभ ले सकते हैं। जो लोग बिना रिस्क के इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और प्रॉफिट बनाना चाहते हैं, ऐसे लोगों के लिए FD एक बहुत अच्छा विकल्प है। आप FD में इन्वेस्टमेंट करके हाई रिटर्न का लाभ ले सकते हैं। आगे हम बात करेंगे कि कौन-कौन से बैंक हैं जिनमें इन्वेस्टमेंट करके आपको FD पर high intrest rate का लाभ मिलता है। यहाँ हम स्मॉल फाइनेंस बैंक और सरकारी बैंकों की ब्याज दर के बारे में जानेंगे। जैसे कि आपको पता होगा कि स्मॉल फाइनेंस बैंक में सबसे high intrest rate मिलता है। तो सबसे पहले हम वन बाई वन करके स्मॉल फाइनेंस बैंक को डिस्कस करेंगे। लेकिन स्मॉल फाइनेंस बैंक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपके मन में एक सवाल होगा, क्या स्मॉल फाइनेंस बैंक में हमारे पैसे सुरक्षित रहेंगे? यानी कि अगर हम स्मॉल फाइनेंस बैंक में FD करवाते हैं तो क्या हमारे पैसे सुरक्षित रहेंगे? इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्मॉल फाइनेंस बैंक में आपका 5 लाख रुपए तक का अमाउंट है वो बिल्कुल सुरक्षित रहता है। 5 लाख रुपए तक के अमाउंट की गारंटी सरकार की होती है। आपका 5 लाख रुपए तक का अमाउंट है वो DICGC के द्वारा इंश्योर्ड होता है। यानी कि भविष्य में अगर बैंक विफल भी हो जाता है, बैंक डूब भी जाता है, तब भी आपको घबराने की जरूरत नहीं होती है। आपके 5 लाख रुपए है वो बिल्कुल सेफ रहेंगे। FD par high intrest rate देने वाले बेस्ट स्मॉल फाइनेंस बैंक कौन-कौन से हैं? यहाँ पे सबसे पहले हमने रखा है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक को। इस बैंक में अगर आप FD करवाते हो तो आपको अधिकतम 9.10% ब्याज दर का लाभ मिलेगा। ब्याज दर को डिटेल में समझने के लिए आपको डिस्प्ले पे चार्ट दिखाई दे रहा है। अगर आप 2 साल और 2 दिन के लिए FD करवाते हो तो जनरल पब्लिक को 8.65% ब्याज मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10% ब्याज मिलेगा। अगर आप 2 साल और 6 महीनों के लिए FD करवाते हो तो आपको 8.60% ब्याज मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10% ब्याज दर मिलेगी। 3 साल की FD करवाने पे जनरल पब्लिक को 8.60% ब्याज दर मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10% ब्याज दर मिलेगा। इसके अलावा अगर आप 1 साल और 4 महीनों की FD करवाते हो तो आपको 8.50% ब्याज मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.0% ब्याज मिलेगा। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आपको जो टाइम पीरियड है उसका विशेष ध्यान रखना है। टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग ही आपको ब्याज दर का लाभ मिलेगा। अभी आपको डिस्प्ले पर जो दिखाई दे रहा है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसमें 5 लाख रुपए तक का अमाउंट है वो DICGC द्वारा इंश्योर्ड है, यानी कि पाँच लाख रुपए तक का अमाउंट है वो आपका बिल्कुल सेफ रहेगा। इसके बाद नंबर दो है Utkarsh small finance bank. Utkarsh small finance bank में अगर आप एफडी करवाते हो दो साल के लिए तो जनरल पब्लिक को 8.50 परसेंट ब्याज मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10 परसेंट ब्याज मिलेगा। इसमें भी अधिकतम ब्याज दर है वो 9.10 परसेंट है। इसके अलावा अगर आप दो साल और छः महीनों के लिए एफडी करवाते हो तो आपको 8.50 परसेंट ब्याज मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10 परसेंट ब्याज मिलेगा। तीन साल की एफडी पर आपको 8.50 परसेंट मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 9.10 मिलेगा। आप इस video को पॉज करके आपको जो अभी चार्ट दिखाई दे रहा है ये चार्ट आप देख सकते हो। ये अभी के टाइम में एफडी पर इंटरेस्ट रेट की जानकारी है, ये भविष्य में बदल भी सकती है। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं या इसकी जानकारी है वो स्टेबल मनी से भी देख सकते हैं। स्टेबल मनी पे कई बैंकों की जानकारी है वो एक साथ मिल जाएगी, तो आप वहां से भी जानकारी चेक कर सकते हैं। इसके बाद नंबर तीन है Shivalik small finance bank. Shivalik small finance bank में अधिकतम ब्याज दर है वो 9.05 परसेंट है। अगर आप एक साल छः महीने के लिए एफडी करवाते हो तो आपको 8.55 परसेंट ब्याज मिलेगा अगर आप जनरल पब्लिक हो, और सीनियर सिटीजन को 9.05 परसेंट ब्याज मिलेगा। दो साल की एफडी पे 8.55 परसेंट और सीनियर सिटीजन को 9.05 परसेंट और एक साल एक दिन की एफडी के लिए 8.30 परसेंट और सीनियर सिटीजन को 8.80 परसेंट और तीन साल की एफडी पर 7.50 परसेंट और सीनियर सिटीजन को 8.0 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। इसके बाद नंबर चार AU small finance bank. AU small finance bank में एफडी पर अधिकतम 8.24 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलता है। अभी जो आपको डिस्प्ले में चार्ट दिखाई दे रहा है, इस चार्ट में ये जानकारी दी गई है कि कितने समय की एफडी कराने पे आपको कितने प्रतिशत ब्याज दर मिलेगी। जैसे आपको दिखाई दे रहा है बारह महीने एक दिन से लेकर के पंद्रह महीने की एफडी करवाते हैं तो आपको 7.75 परसेंट तक ब्याज दर मिलती है और अगर आप 18 महीनों की एफडी करवाते हो तो आपको 8 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलता है। इसकी और अधिक जानकारी के लिए आप इसकी मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से जानकारी देख सकते हो या फिर इसकी आधिकारिक वेबसाइट देख सकते हो और वहां से आप एफडी बना भी सकते हो। स्मॉल फाइनेंस बैंक में करंट टाइम में कितनी ब्याज दर मिल रही है इसकी जानकारी आप स्मॉल फाइनेंस बैंक की वेबसाइट से देख सकते हो या फिर आप स्टेबल मनी इस वेबसाइट से भी जानकारी चेक कर सकते हो। स्टेबल मनी पे आपको कई बैंकों की जानकारी एक साथ ही मिल जाती है, तो आप यहाँ से भी स्मॉल फाइनेंस बैंक की जानकारी है वो देख सकते हो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जब भी एफडी के लिए अप्लाई करोगे तो सबसे पहले आपको करंट टाइम में क्या इंटरेस्ट रेट मिल रहा है इसकी जानकारी जरूर चेक कर लेनी चाहिए और दूसरे बैंकों के साथ कंपेयर भी जरूर कर लेना चाहिए। video में आगे हम जानेंगे पंजाब नेशनल बैंक और भारतीय स्टेट बैंक में अगर आप एफडी करवाते हो तो यहाँ पे आपको कितना ब्याज मिलता है। अगर आप सरकारी बैंक में Fix Deposit कराते हो तो आपको कितना इंटरेस्ट रेट मिलेगा।
भारतीय स्टेट बैंक और पंजाब नेशनल बैंक भारत में सबसे पुराने और प्रतिष्ठित बैंकों में से एक है। ये सुरक्षित और भरोसेमंद बैंक है। तो यहाँ पर इन दोनों बैंकों में कितना ब्याज मिल रहा है इसको हम चेक कर लेते हैं। अभी आपको डिस्प्ले पे जो चार्ट दिखाई दे रहा है ये पंजाब नेशनल बैंक में एफडी करवाने पे आपको कितने समय के एफडी कराने पे कितना ब्याज रेट मिलता है इसका चार्ट है। जैसे आपको दिखाई दे रहा है, आप सात दिन से चौदह दिनों की एफडी करवाते हो तो आपको 3.50 परसेंट इंटरेस्ट रेट मिलेगा अगर आप जनरल पब्लिक हो, और सीनियर सिटीजन को 4.30 परसेंट इंटरेस्ट रेट मिलेगा। अगर आप 400 दिनों की एफडी करवाते हो तो आपको 7.25 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 8.05 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। इसी प्रकार से अगर आप 401 दिन से दो साल की एफडी करवाते हो तो आपको 6.80 परसेंट ब्याज दर मिलेगी और सीनियर सिटीजन को 7.60 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। अगर आप भारतीय स्टेट बैंक में एफडी करवाते हो तो अगर आप सात दिन से लेकर के 45 दिन की एफडी करवाते हो तो आपको 3.50 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 4.0 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। अगर आप 180 दिन से 210 दिन की एफडी करवाते हो तो आपको 6.25 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 6.75 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। दो साल से अधिक और तीन साल से कम समय के लिए एफडी करवाते हो तो आपको 7.0 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 7.50 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। इसके अलावा भारतीय स्टेट बैंक में एसबीआई अमृत वृष्टि डिपॉजिट के नाम से एक नई स्कीम शुरू की गई है। इस स्कीम में अगर आप चार दिनों के लिए एफडी करवाते हो तो जनरल पब्लिक को 7.25 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 7.75 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। ये स्कीम 31 मार्च 2025 तक है। अगर आप 31 मार्च 2000 से पहले एफडी करवाते हो चार दिन की तो आपको एसबीआई अमृत वृष्टि डिपॉजिट स्कीम के तहत अधिकतम 7.75 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। अगर आप प्राइवेट बैंक में एफडी करवाना चाहते हो, मान लेते हैं कि आप एचडीएफसी बैंक में एफडी करवा रहे हो, तो एचडीएफसी बैंक में अगर आप Fix Deposit करवा रहे हो तो आपको अधिकतम 7.25 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। यहाँ पे जो आपको चार्ट दिखाई दे रहा है इसमें अगर आप 9 महीने एक दिन से लेकर के एक साल से कम समय के लिए एफडी करवाते हो तो आपको 6.0 परसेंट ब्याज दर मिलेगी और सीनियर सिटीजन को 6.50 परसेंट ब्याज दर मिलेगी। इसी प्रकार से एक साल से अधिक और 15 महीनों से कम समय के लिए एफडी करवा रहे हो तो आपको 6.60 परसेंट ब्याज दर मिलेगी और सीनियर सिटीजन को 7.10 परसेंट ब्याज दर मिलेगी। इसी प्रकार से अगर आप 18 महीने से 21 महीनों तक की एफडी करवा रहे हो तो 7.25 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा और सीनियर सिटीजन को 7.75 परसेंट ब्याज दर का लाभ मिलेगा। अभी जो आपको चार्ट दिखाई दे रहा है इस चार्ट को आप रीड कर सकते हो। ये अभी के समय का fd interest rate है। ऑनलाइन FD अकाउंट खोलने से पहले बैंक की ब्रांच पर विजिट करके विस्तृत जानकारी जरूर प्राप्त करें और अलग अलग बैंकों में fd interest rate की तुलना भी जरूर करें। जब भी आप FD के लिए अप्लाई कर रहे हो तो सबसे पहले इनकी आधिकारिक वेबसाइट से या मोबाइल एप्लीकेशन से या बैंक में विजिट करके वर्तमान समय पे FD पे क्या इंटरेस्ट रेट मिल रहा है इसकी जानकारी जरूर चेक करें। ये वीडियो एजुकेशन पर्पज के लिए है। यहाँ पे मैंने fd interest rate को जानने के लिए कई बैंकों में fd interest rate को डिस्कस किया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और आपके लिए जानकारी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस video को लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस video को आप शेयर जरूर कीजिए। व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे इस video को शेयर जरूर कीजिए। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप Free Demate account open करना चाहते हो तो इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे बिल्कुल Free Demate account open कर सकते हो। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।